code 8 part 2। इस कहानी में हम सुपर हीरोज, सुपर विलन्स और रोबोट्स की फाइट को एक साथ देख पाएंगे। I think इतना ही इस कहानी को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए बहुत है। कहानी की शुरुआत में हम कॉनर को देख पाते हैं जो अपनी 5 साल की सज़ा काटकर जेल से बाहर निकल रहा होता है और तभी हम जेल में पहरेदारी करते हुए कुछ रोबोट्स को भी देख पाते हैं। खैर, अब कॉनर जेल से निकलकर शहर की तरफ जा रहा होता है। तभी एक आदमी उससे मिलने के लिए आता है। ये है गैरेट। 5 साल पहले गैरेट और कॉनर साथ में काम किया करते थे। गैरेट ड्रग्स का धंधा किया करता था, लेकिन एक बार जब पुलिस गैरेट को पकड़ने के लिए आती है तब गैरेट की जगह पे कॉनर जेल चला जाता है सजा काटने के लिए। तो कॉनर ने गैरेट के लिए 5 साल जेल में सजा काटी थी, तो इसीलिए गैरेट बदले में कॉनर को भी कुछ देना चाहता था, लेकिन कॉनर को कोई भी मदद नहीं चाहिए थी और कॉनर तो गैरेट को देखना भी नहीं चाहता था। इसीलिए कॉनर गैरेट को यहाँ से चले जाने के लिए कहता है। तो अब हम इस कंट्री को देख पाते हैं जहां पर पुलिस वाले अपने साथ गार्डियन रोबोट्स को रखते हैं। ये रोबोट्स बहुत ही खतरनाक हैं जो किसी भी क्रिमिनल को आराम से पकड़ सकते हैं और क्रिमिनल्स को जान से भी मार सकते हैं। लेकिन इस कंट्री के लोग इस गार्डियन रोबोट से काफी डरने लगे क्योंकि ये रोबोट किसी को भी जान से मार सकता था। और फिर लोगों ने सरकार के ऊपर प्रेशर डाला और सरकार ने गार्डियन रोबोट्स को इस्तेमाल करना काफी हद तक कम कर दिया और अब गार्डियन रोबोट्स की जगह पुलिस वाले अपने पास के नाइन रोबोट्स को रखते हैं जो कि एक रोबोट डॉगी की तरह लगते हैं। और यहीं पे हम ऑफिसर किंग को देख पाते हैं जो कि इस के नाइन रोबोट के बारे में बताते हैं। ऑफिसर किंग बताते हैं ये के नाइन रोबोट किसी की भी जान नहीं ले सकते। अगर आपने कोई गलत काम किया तो ये रोबोट आपको वार्निंग देगा और अगर आपने हाथ खड़े कर दिए तो ये रोबोट आपको कुछ भी नहीं करेगा। तो अब हम गैरेट को देख पाते हैं जो कि अभी भी अपने ड्रग्स का धंधा कर रहा था और वो एक साइक नाम का ड्रग बनाता था जिसको बनाने के लिए सुपर ह्यूमंस की ज़रूरत पड़ती थी। दरअसल जिन इंसानों के पास सुपर पावर्स हैं उनके रीढ़ के हड्डियों से एक फ्लूइड को निकाला जाता है और उसी फ्लूइड के जरिए इस साइक नाम के ड्रग को बनाया जाता है। लेकिन गैरेट ये ड्रग बनाता कैसे है? तो दरअसल गैरेट खुद एक सुपर ह्यूमन है, उसके पास भी सुपर पावर्स हैं और साथ ही में इसके टीम में बहुत सारे लोग हैं जिनके पास सुपर पावर्स हैं। तो गैरेट अपने ही आदमियों के बॉडी से वो फ्लूइड निकालता है और उससे ड्रग्स बनाता है और फिर उन्हीं ड्रग्स को आम इंसानों में बेचकर पैसे कमाता है। और हम यहाँ देख पाते हैं कि गैरेट के साथ साथ ऑफिसर किंग भी मिला हुआ है। दरअसल गैरेट ऑफिसर किंग को बहुत सारे पैसे देता है जिस वजह से ऑफिसर किंग गैरेट के ड्रग्स वाले धंधे में टांग नहीं अड़ाता और गैरेट चुपचाप अपने ड्रग्स का धंधा करता रहता है। और अब हम यहाँ टैरेक को देख पाते हैं जो गैरेट के लिए ड्रग डिलीवर करने का काम करता था और ये टैरेक अपनी बहन पवानी के साथ रहता था।
पवानी पढ़ने में काफ़ी तेज़ थी, लेकिन पढ़ाई करने के लिए और किताबें खरीदने के लिए उसे पैसों की काफ़ी ज़रूरत थी। ऐसे में उसका भाई टेरेक कहता है कि वो पैसों का इंतज़ाम कर लेगा, उसे चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। और दूसरे ही दिन टेरेक अपने ड्रग डिलीवरी का काम करता है और वो गैरेट के पास जाता है कुछ पैसे मांगने के लिए। टेरेक कहता है कि वो और भी काम करना चाहता है ताकि वो ज़्यादा पैसे कमा सके, लेकिन गैरेट साफ मना कर देता है। और इसी रात हम गैरेट को देख पाते हैं जो कि एक पैसों का बैग तैयार करता है, जो कि वो ऑफिसर किंग के पास पहुंचाने वाला था। और पैसे पहुंचाने के लिए वो अपने दो आदमियों को पैसे देकर भेज देता है। लेकिन हम यहाँ पर टेरेक को देख पाते हैं जो कि छुप कर सब कुछ देख रहा होता है और फिर टेरेक गैरेट के आदमियों का पीछा करता है। देन हम देखते हैं कि गैरेट के आदमी ऑफिसर किंग के पैसे को निकाल के एक कचरे के डब्बे में रख देते हैं ताकि थोड़ी देर बाद ऑफिसर किंग यहाँ पर आए और अपना पैसा कचरे के डब्बे से निकाल ले। लेकिन तभी टेरेक यहाँ पर आता है और कचरे के डब्बे से ऑफिसर किंग के पैसे को निकाल लेता है। मतलब टेरेक गद्दारी कर रहा था और पैसों की चोरी कर रहा था। खैर, अब टेरेक यहाँ से पैसे लेकर निकल रहा था, लेकिन तभी यहाँ पर ऑफिसर किंग अपने आदमियों के साथ आ जाता है और वो कचरे के डब्बे में अपने पैसों को चेक करता है, लेकिन यहाँ पर उसके पैसे नहीं थे। और फिर ऑफिसर किंग यहाँ पे छुपे हुए टेरेक को देख लेता है और वो समझ जाता है कि टेरेक पैसे लेकर भाग रहा है। तो अब टेरेक को पकड़ने के लिए ऑफिसर किंग अपने के नाइन रोबोट को उसके पीछे लगा देता है। फिर ये के नाइन रोबोट बहुत देर तक टेरेक का पीछा करता है और आखिरकार ये रोबोट टेरेक को पकड़ लेता है। फिर टेरेक डर के मारे अपने हाथ खड़े कर देता है ताकि ये के नाइन रोबोट उसको कुछ ना करे। लेकिन तभी ऑफिसर किंग अपने रोबोट को एक कमांड देता है, जिसके बाद ये के नाइन रोबोट टेरेक को एक जहर देकर जान से मार देता है। लेकिन इसी टाइम पे टेरेक की बहन पवानी यहाँ पर आ जाती है और सब कुछ देख लेती है। और फिर ये के नाइन रोबोट पवानी को मारने के लिए उसकी तरफ बढ़ता है, लेकिन पवानी के पास पहुंचते ही ये के नाइन रोबोट अचानक से खराब हो जाते हैं। यानी पवानी के पास भी कोई सुपर पावर है जिस वजह से वो रोबोट को डिस्ट्रॉय कर देती है। देन हम कॉर्नर को देख पाते हैं जो कि एक कम्युनिटी सेंटर में साफ सफाई का काम कर रहा था और तभी डेविस नाम का एक पुलिस वाला कॉर्नर से मिलने के लिए आता है। दरअसल डेविस और कॉर्नर एक दूसरे को पहले से जानते थे, लेकिन कॉर्नर यहाँ डेविस से बात करना नहीं चाहता था और तब डेविस अपना फ़ोन नंबर यहाँ पे छोड़ देता है और यहाँ से चला जाता है। और फिर हम इस कम्युनिटी सेंटर के मैनेजर या फिर कह लो मालकिन मीना को देख पाते हैं। मीना जो कि कॉर्नर का काफ़ी ख्याल रखती थी। खैर, अब दोबारा से कॉर्नर अपने साफ सफाई के काम में लग जाता है और तभी वो एक स्टोर रूम के अंदर पवानी को छुपा हुआ देखता है। पवानी यहाँ पर काफ़ी डरी हुई थी तो यहाँ मीना पवानी को संभालती है और हम यहाँ पे ऑफिसर किंग को देख पाते हैं, जिसे पता चलता है कि उसके रोबोट को किसी ने खराब कर दिया है और इस रोबोट ने खराब होने से पहले पवानी के चेहरे को रिकॉर्ड कर लिया था। तो अब ऑफिसर किंग समझ चुका था कि पवानी के पास कोई खास शक्तियां हैं, इसीलिए अब वो अपने ऑफिसर को पवानी को ढूंढने के लिए कहता है। हम देख पाते हैं कि कुछ पुलिस ऑफिसर्स कम्युनिटी सेंटर में पहुंच चुके थे, जहां पर पवानी छिपी हुई थी, लेकिन मीना पवानी को बचाना चाहती थी। तो मीना ऑफिसर्स को दरवाजे पर रोके रखती है और यहाँ पे कॉनर पवानी को लेकर पीछे वाले रास्ते से बाहर निकल जाता है, जिसके बाद हम दोबारा से किंग को देख पाते हैं जो गैरेट के पास आता है और कहता है कि उसे अपने पैसे नहीं मिले और साथ में एक लड़की को उसके काले कारनामे के बारे में सब कुछ पता चल चुका है। तो अब गैरेट पूछता है कि वो लड़की कौन है। तो अब ऑफिसर किंग कहते हैं कि उस लड़की के पास कुछ खास शक्तियां हैं और वो लड़की तुम्हारे दोस्त कॉनर के साथ भाग गई है। तो अब गैरेट का काम था कि वो किसी भी तरीके से कॉनर और पवानी को ढूंढ निकाले, जिसके बाद हम दोबारा से ऑफिसर्स को देख पाते हैं जो कि कॉनर और पवानी के लोकेशन को ढूंढ लेते हैं और उनको पकड़ने के लिए जाते हैं। लेकिन हम यहाँ पवानी को देख पाते हैं जिसे अपने शक्तियों की वजह से पता चल जाता है कि पुलिस वाले और रोबोट्स इनको पकड़ने के लिए आ रहे हैं और इसीलिए दोबारा से कॉनर और पवानी पीछे वाले रास्ते से निकल जाते हैं। तभी उनके सामने दो गार्डियन रोबोट्स आ जाते हैं जो कि अब सीधे कॉनर और पवानी के ऊपर गोली चलाने वाले थे। लेकिन तभी हम देखते हैं कि कॉनर अपने पावर्स का इस्तेमाल करता है, यानी कॉनर के पास भी शक्तियां हैं और इसके पास इलेक्ट्रिसिटी वाली कोई पावर है। और फिर कॉनर अपने शक्तियों से गार्डियन रोबोट्स को मार के यहाँ से भाग जाता है। देन कॉनर और पवानी समझ चुके थे कि उनको किसी न किसी की मदद की ज़रूरत है, वो अकेले इस प्रॉब्लम से नहीं बच पाएंगे। तो अब हम यहाँ कॉनर को देख पाते हैं जो कि एक होटल में बैठा हुआ था और कॉनर यहाँ पे गैरेट से मदद मांगने के लिए आया हुआ था, जबकि गैरेट तो खुद ही कॉनर और पवानी को ढूंढ रहा था। तो अब कॉनर कहता है कि उसे इस देश से बाहर जाना है जिसमें उसे गैरेट की मदद की ज़रूरत है। लेकिन गैरेट को कॉनर और पवानी के बारे में सब कुछ पता था। तो गैरेट यहाँ पर कहता है कि तुम्हारी दोस्त पवानी को ऑफिसर किंग के बारे में सब कुछ पता चल चुका है, तो अगर पवानी इस देश से बाहर गई और किसी को ऑफिसर किंग के बारे में बता दिया तो ऑफिसर किंग को जेल हो सकती है, जिसके बाद ऑफिसर किंग गैरेट को भी नहीं छोड़ेगा। लेकिन गैरेट के पास एक सोल्यूशन था। गैरेट कहता है कि पहले हमें पवानी के मेमोरी को इरेज करना पड़ेगा, जिसके बाद गैरेट खुद पवानी का ख्याल रखेगा। और अब इस सोल्यूशन को मानने के अलावा कॉनर के पास कोई रास्ता नहीं था, क्योंकि अगर कॉनर यहाँ से भागने की कोशिश करता तो गैरेट उसे जान से मार देता, जिस वजह से कॉनर पवानी को समझाता है कि देखो हमें तुम्हारी मेमोरी को इरेज करना पड़ेगा तो सभी लोग तुम्हारा पीछा छोड़ देंगे। और फिर ना चाहते हुए भी पवानी मान जाती है, जिसके बाद कॉनर और पवानी गैरेट के अड्डे में जाते हैं जहां पर एक लड़की थी जो कि मेमोरी को इरेज कर सकती थी। तो अब ये औरत पवानी का हाथ पकड़ती है और पवानी के मेमोरी से उसके भाई के सारे यादों को मिटाने लग जाती है। दरअसल यहाँ पे पवानी के उस वाले मेमोरी को इरेज करना था जिसमें पवानी ने अपने भाई को मरते हुए देखा था। मतलब के नाइन रोबोट ने उसके भाई को जान से मारा है, ये वाली मेमोरी पवानी के मन से इरेज करने वाले थे। लेकिन यहाँ पे गैरेट का इरादा कुछ और ही था। गैरेट पवानी के मन से उसके भाई के सारे यादों को मिटाना चाहता था। मतलब पवानी पूरी तरीके से अपने भाई टैरेक को भूल जाएगी। लेकिन इससे पहले कॉनर को गैरेट के इरादों के बारे में पता चल जाता है और इसीलिए कॉनर पवानी को रोकने की कोशिश करता है और अचानक से पवानी को होश आ जाता है, जिस वजह से पवानी अपने मन से कुछ भी नहीं भुला पाती। और इसके बाद क्या था, गैरेट और कॉनर के बीच में लड़ाई हो जाती है और लड़ाई करते करते यहाँ पर पाइप से पानी बहने लगता है और तभी कॉनर अपने पावर्स का इस्तेमाल करता है, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी और पानी के इस्तेमाल को तो आप जानते ही हो। तो यहाँ पे कॉनर अपनी बिजली से गैरेट और उसके आदमियों को जोर का झटका देता है और पवानी को लेकर यहाँ से दोबारा से भाग जाता है, जिसके बाद कॉनर और पवानी मीना के पास वापस जाते हैं। और अब मीना कॉनर और पवानी को लेकर एयरपोर्ट जा रही थी ताकि वो इस कंट्री से बाहर जा सके, लेकिन इस बारे में ऑफिसर किंग को पता चल जाता है और अब ऑफिसर किंग अपने दो गार्डियन रोबोट्स को भेजता है ताकि वो कॉनर और पवानी को जान से मार सके। लेकिन इससे पहले हम देख पाते हैं कि कॉनर की गाड़ी के सामने गैरेट आ जाता है और गैरेट यहाँ पे कॉनर, पवानी और मीना को पकड़ लेता है और दूर बैठा हुआ ऑफिसर किंग ये देख लेता है कि गैरेट अपने आदमियों के साथ पवानी और कॉनर को पकड़ चुका है। तो अब ऑफिसर किंग सोचता है कि शायद गैरेट अब कॉनर और पवानी को जान से मार देगा और यहाँ पे हम देख भी पाते हैं कि गैरेट अपनी गन निकालकर पवानी को जान से मारना चाहता था, लेकिन पवानी को बचाने के लिए कॉनर उसके सामने आ जाता है और गैरेट यहाँ कॉनर को गोली नहीं मार पाता क्योंकि कॉनर ने गैरेट की काफ़ी मदद की है, इसीलिए गैरेट कॉनर को जान से नहीं मारता। और अब दूर बैठा हुआ ऑफिसर किंग समझ जाता है कि गैरेट किसी को भी जान से नहीं मारने वाला, तो इसीलिए ऑफिसर किंग अपने रोबोट्स को कमांड दे देता है, जिसके बाद ये गार्डियन रोबोट्स गैरेट, उसके आदमी, कॉनर, पवानी, मीना सबके ऊपर गोली चला देते हैं और इस गन फायर में गैरेट के दोनों आदमी मारे जाते हैं। और तब हम यहाँ मीना को देख पाते हैं जो कॉनर से कहती है कि वो खुद को सैक्रिफाइस कर देगी और तभी पीछे से कॉनर पवानी को लेकर यहाँ से निकल सकता है। देन मीना खुद को सैक्रिफाइस करने के लिए गार्डियन रोबोट्स के सामने आ जाती है और ये रोबोट मीना के ऊपर फायर कर देते हैं और इसी टाइम पे कॉनर, पवानी और गैरेट एक गाड़ी में बैठकर यहाँ से निकल जाते हैं। और अब यहाँ पे गैरेट, कॉनर और पवानी के बीच में सुलह हो चुकी थी, मतलब ये तीनों काइंड ऑफ दोस्त बन चुके थे क्योंकि अब इन तीनों का दुश्मन था ऑफिसर किंग। तो अब यहाँ पे कॉनर अपने दोस्त डेविस को कॉल करता है और फिर ये डिस्कस करते हैं कि वो कैसे ऑफिसर किंग की असलियत को सारी दुनिया के सामने लाएंगे। लेकिन ऐसा करना आसान नहीं था, क्योंकि ऑफिसर किंग की पहुंच बहुत ऊपर तक थी, उसको कोई भी हाथ नहीं लगा सकता था। तो अब यहाँ पे पवानी बताती है कि ऑफिसर किंग के पास जो के नाइन रोबोट है वो हर वक्त रिकॉर्ड करता रहता है, तो उस वाले के नाइन रोबोट के अंदर सब कुछ रिकॉर्डेड होगा। मतलब ऑफिसर किंग ने किसी को जान से मारा हो या कोई गलत काम किया हो, वो सब कुछ उस रोबोट के अंदर रिकॉर्डेड होगा। तो अब इनका काम था कि वो किसी तरीके से के नाइन रोबोट को लेकर आएं और उसके अंदर से वीडियो फुटेजेस को चेक करें। तो अब हम यहाँ गैरेट और कॉनर को देख पाते हैं, जो कि पुलिस ऑफिसर्स बन के ऑफिसर किंग के घर पे जाते हैं और यहाँ पे हम ऑफिसर किंग की वाइफ को देख पाते हैं। तो अब ऑफिसर किंग की वाइफ गैरेट और कॉनर को अंदर बैठने के लिए कहती है और थोड़ी देर बाद हम यहाँ ऑफिसर किंग को देख पाते हैं, जो अपने काम से वापस आते हैं, अपने के नाइन रोबोट को चार्ज में लगाकर घर के अंदर जाते हैं और घर के अंदर आते ही वो कॉनर और गैरेट को देख पाता है। लेकिन ऑफिसर किंग गैरेट और कॉनर को इस वक्त कुछ नहीं कर सकता था, क्योंकि यहाँ पे ऑफिसर किंग की वाइफ थी जिसको इस बारे में कुछ भी पता नहीं था। तो अब यहाँ पे ऑफिसर किंग और गैरेट और कॉनर आपस में बातचीत करते हैं और दूसरी तरफ हम पवानी को देख पाते हैं, जो कि चोरी छिपे गराज के अंदर आती है और यहाँ ऑफिसर किंग के के नाइन रोबोट को हैक करने की कोशिश करती है। और फिर क्या था, काम होने के बाद गैरेट और कॉनर ऑफिसर किंग के घर से बाहर आते हैं और वो के नाइन रोबोट को लेकर चुपके से यहाँ से निकल जाते हैं। और थोड़ी देर बाद ऑफिसर किंग देख पाता है कि उसका के नाइन रोबोट यहाँ पर नहीं है। तो अब गैरेट और कॉनर के पास ऑफिसर किंग के खिलाफ सारे सबूत थे, जो कि अगर वो मीडिया में दिखा देते तो ऑफिसर किंग एक्सपोज हो सकता था। लेकिन यहाँ पे दोबारा से गैरेट के इरादे कुछ और ही थे। गैरेट यहाँ पे ऑफिसर किंग को एक्सपोज करना नहीं चाहता था, बल्कि गैरेट ऑफिसर किंग के साथ एक डील करना चाहता था। तो अब हम यहाँ पे ऑफिसर किंग को आते हुए देख पाते हैं। तो अब यहाँ पे गैरेट ऑफिसर किंग के साथ एक डील करता है। इस डील में ये डील कुछ ऐसी थी जिसमें गैरेट ऑफिसर किंग के सबूत को किसी को भी नहीं देगा और किसी को भी कुछ नहीं बताएगा, और बदले में ऑफिसर किंग कॉनर, पवानी और बाकी सारे सुपर ह्यूमंस का पीछा छोड़ देगा। लेकिन ऑफिसर किंग को ये डील पसंद नहीं आती और फिर वो गैरेट को एक चाकू मार देते हैं। अब यहाँ पे ऑफिसर किंग गैरेट के सभी आदमियों को पकड़ने वाला था और यहाँ दूसरी तरफ कॉनर, पवानी और गैरेट के सारे आदमी समझ चुके थे कि पुलिस वाले यहाँ उन्हें पकड़ने के लिए आने वाले हैं। तो अब ये सब एक साथ मिलकर पुलिस वालों के साथ फाइट करते हैं और मौका मिलते ही कॉनर पवानी को लेकर इस बिल्डिंग से निकलने की कोशिश करता है, लेकिन तभी एक के नाइन रोबोट इनके पीछे पड़ जाता है और कॉर्नर को जहर देकर जान से मारने की कोशिश करता है, लेकिन तभी पवानी सामने आती है और वो के नाइन रोबोट को अपने पावर से कंट्रोल कर लेती है। लेकिन तभी एक दूसरा ऑफिसर अपना के नाइन रोबोट लेकर आता है और तब पवानी अपने के नाइन रोबोट से दूसरे के नाइन रोबोट को हरा देती है, जिसके बाद पवानी और कॉर्नर बिल्डिंग के बाहर आते हैं, जहां पर बहुत सारे मीडिया और रिपोर्टर्स खड़े हुए थे। फिर कॉर्नर रिपोर्टर का एक कैमरा मांगता है। Then पवानी के नाइन रोबोट के अंदर से सारे सबूत इकट्ठा करती है जो कि ऑफिसर किंग के खिलाफ थे, और अब पवानी सारे वीडियोस को कैमरा के थ्रू पूरी दुनिया को दिखा देती है। और इस वीडियो रिकॉर्डिंग में ऑफिसर किंग ने जिस जिसको भी मारा था वो सब कुछ रिकॉर्डेड था। तो अब इस वजह से ऑफिसर किंग एक्सपोज हो जाते हैं, उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है और सब कुछ ठीक हो जाता है। Then आखिर में कॉनर और पवानी अपने नॉर्मल लाइफ में वापस लौट जाते हैं और गैरेट को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था, क्योंकि गैरेट तो ड्रग्स का धंधा करता था। और इसी तरीके से ये मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। तो I hope आपको ये स्टोरी और मेरा एक्सप्लेनेशन करने का तरीका पसंद आया होगा। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।